अगर हम enzyme innovation की बात करें, तो basically दो तरीके के enzyme innovation होते हैं, एक है competitive और दूसा है non-competitive. दोनों में difference क्या है? जो competitive innovation है, वो आपका कैसा होगा? Reversible होगा. कि अगर आप substrate को increase कर दो, तो वापस से आपका क्या बनने लगेगा? प्रोड़क्ट बनने लगेगा. लेकिन आप non-competitive की बात करो, तो यहाँ पे यह कैसा होगा? Irreversible होगा, क्योंकि यहाँ पे आपकी जो enzyme की active site है, वो ही पूरी change हो जाती है, जिसने substrate आपका जाके bind नहीं कर सकता. तो यह नीट के लिए बहुत ही छोटा सा concept है कि आपका competitive and non-competitive कैसा होता है?